नमस्कार, आप देख रहे हैं the HFF Adda और मैं हूं विवेक तिवारी। सियासी उथल-पुथल के बीच कांग्रेस सांसद राहुल गांधी पुडुचेरी पहुंचे, जहां राहुल ने मछुआरों की एक सभा को संबोधित भी किया। इस दौरान उन्होंने मछुआरों की समस्याओं के समाधान के लिए अलग मंत्रालय बनाने की बात कही है, जिसे लेकर अब वह केंद्रीय मंत्रियों के निशाने पर आ गए हैं। दरअसल राहुल ने कहा कि केंद्र सरकार ने किसान विरोधी तीन बिल पास किए हैं। किसान देश की रीढ़ हैं। आप सोच रहे होंगे कि मैं मछुआरों के बीच किसानों के बारे में क्यों बात कर रहा हूं। मैं आपको समुद्र का किसान मानता हूं। अगर दिल्ली में जमीन वाले किसानों की Ministry हो सकती है तो समुद्र वाले किसानों की क्यों नहीं। मछुआरों के लिए अलग Ministry की बात राहुल ने साल 2019 में लोकसभा चुनाव से पहले भी उठाई थी। तब उन्होंने कहा था कि अगर कांग्रेस केंद्र में सरकार बनाती है तो मछुआरों के लिए अलग Ministry बनाई जाएगी। राहुल का इतना बोलना था कि केंद्रीय मंत्रियों ने उन्हें आड़े हाथ ले लिया। राहुल गांधी के इस बयान पर हमला बोलते हुए केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री गिरिराज सिंह ने एक के बाद एक कई ट्वीट किए और राहुल गांधी से कहा, राहुल जी, मेरा आपसे अनुरोध है कि आप नए मत्स्य पालन मंत्रालय में आएं या मुझे जहां बुलाएं मैं आ जाता हूं। मैं आपको नए फिशरी मंत्रालय के द्वारा पूरे देश और पुडुचेरी में चलाए जा रहे योजनाओं के बारे में बताता हूं। तो वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी अपने ट्विटर अकाउंट से राहुल गांधी पर तंज कस दिया है। गिरिराज सिंह और मत्स्य पालन मंत्रालय और राहुल गांधी को टैग करते हुए अनुराग ठाकुर ने लिखा है कि राहुल गांधी जी, ये मंत्रालय और ये मंत्री हैं और ये फिर एक बार झूठ की राजनीति के चक्कर में कांग्रेस पार्टी की किरकिरी हो रही है। तो इस तरह एक बार फिर से राहुल गांधी अपने बेतुके बयानों के चलते फिर से चर्चाओं में हैं। और आप यहां पर एक और गौर करने वाली बात है कि जिस दौरान, जिस समय पर राहुल गांधी जनसभा को पुडुचेरी में संबोधित कर रहे थे, उनके लिए एक अलग से ट्रांसलेटर की व्यवस्था की गई थी। यानी कि राहुल गांधी जो भाषण दे रहे थे लगातार उसे ट्रांसलेट करके पुडुचेरी के निवासियों को बताया जा रहा था। खैर, राहुल गांधी पूरे देश में किसानों की आवाज बुलंद करने के लिए घूम रहे हैं और किसानों का झंडा लेकर के किसानों को ही जागरूक करने का काम कर रहे हैं। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि जिस तरह से राहुल गांधी ये बता रहे हैं कि मत्स्य विभाग के लिए वो फिर से नया मंत्रालय बनाएंगे, जबकि मत्स्य विभाग का मंत्रालय पहले से बना हुआ है, उसके मंत्री भी निर्धारित हैं। लिहाजा यह सवाल उठने लाजमी है कि जब राहुल गांधी को इस बात की जानकारी नहीं है कि देश में कौन सा मिनिस्टर है, कितने मंत्रालय बन चुके हैं, तो ऐसे में संसद में वो जो प्रतिनिधित्व करते हैं उस पर कहीं ना कहीं सवाल खड़े होते हैं। बहरहाल राहुल गांधी को लेकर के आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।